सो MCC का राउंड थ्री स्टार्ट हो चुका है और सीट मैट्रिक्स फाइनली लॉन्च हो गया है और ये सीट मैट्रिक्स है जो कि आपको वेबसाइट में नजर आएगा। तो मैंने आप लोगों के लिए मेहनत करी है छोटी सी और इसको एक्सेल में कन्वर्ट कर दी है और आइए देखते हैं एक्सेल का एनालिसिस करते हैं। सबसे पहली बात, टोटल नंबर ऑफ सीट्स अगर मैं सिर्फ MBBS की बात करूं, और हम मैं बार बार आपको समझाता हूं, जो लोग MBBS India counselling को समझते हैं, सब सीखना चाहते हैं कि ये जो MCC है ये एक पार्ट है, ये सरकारी कॉलेजों में, स्टेट सरकारी कॉलेजों की 15% सीटों की काउंसलिंग कर रहा है। एम्स, जिपमर जितने भी सेंट्रल इंस्टीट्यूट है उनकी 100% सीटों की काउंसलिंग कर रहा है और इसके अलावा सारी डीम्ड की कर रहा है, राइट। ये मैं क्यों समझा रहा हूँ कि जब 602 जनरल कैटेगरी में कट ऑफ गया था ऑल इंडिया कोटा राउंड 2 में, और लेट्स से किसी के 598 नंबर है, तो मुझसे वो कह रहा है कि सर अभी तो बहुत, फिर भी बहुत गैप है, 4 नंबरों में तो इतने बच्चे हो जाते हैं। तो मैं उन्हें समझाता हूँ कि भाई तुमसे ऊपर जो 599 वाला था या 600 वाले थे वो भी वेट थोड़ा ना कर रहे हैं, वो तो अपने अपने स्टेट की राउंड 2 में गवर्नमेंट सीट ले चुके हैं। तो, तो दिल्ली, राजस्थान, हरियाणा, बिहार में बार बार समझाता हूँ आपको, यही 4 स्टेट हैं जो कि कॉम्पिटिटिव स्टेट्स हैं जिनका cut off all India quota से ऊपर जाता है, बाकी सभी स्टेट्स का कट ऑफ तो ऑल इंडिया कोटा से नीचे जाता है। तो 599 नहीं, 585 वाला भी, 580 वाला भी, वो तो अपने अपने स्टेट में सरकारी सीट ले चुका। तो एक्चुअली 602 के बाद ना सिर्फ वही बच्चे बचते हैं इस समय फ्रे में जो दिल्ली, हरियाणा, बिहार या राजस्थान से बिलोंग करते हैं। अब उसमें भी आपने अभी देखा था कि हरियाणा की कट ऑफ तो 600 पे गिर चुकी है, दैट मीन्स जनरल कैटेगरी के बच्चे हरियाणा के भी फ्री हो गए। तो अगर आपको कम बच्चे गिनने भी हैं ना, तो सिर्फ अब दिल्ली, राजस्थान और बिहार के बच्चे गिने, विच मीन्स बहुत उम्मीद है कि मॉपअप में तो जनरल कैटेगरी शायद 590 के भी नीचे आपको एडमिशन मिल जाएगा। अगर हम सरकारी सीट की बात करें तो जो लोग उस रेंज में हैं 590, 585, उनको पूरी उम्मीद है कि ऑल इंडिया कोटा से सरकारी सीट मिल जाए। मैंने अभी भी देखा था तो ऑल इंडिया कोटा या जिसे हम सरकारी कोटा कहते हैं उसी के अंदर ही देखिए डीयू कोटा, चलो सिर्फ डीयू के दिल्ली स्टेट के बच्चों के लिए हो गया, लेकिन हम बिल्कुल अगर उस पर जाएं ऑल इंडिया और ओपन और सारी कैटेगरी में देख लूं अगर, तब तो टोटल 3000 सीटें अभी तक बची हुई हैं। 3000, देखिए टोटल जब हमने स्टार्ट ही किया था तो शायद 7000 सीटें थी, उसमें अभी आधी बची हुई हैं। और हम जनरल कैटेगरी में भी आ जाएं तो जनरल कैटेगरी की भी 1200 के करीब सीटें अवेलेबल हैं। सो बहुत सीटें अवेलेबल हैं जो ये 590, 595 के बच्चे हैं जिनको सरकारी सीट मिल सकती है। अब थोड़ा चेंज करते हैं और आपको मैं समझाता हूं कि जो डीम्ड में क्या इसमें पोजीशन चल रही है।
अब आप देखिए डीम्ड के हिसाब चलते हैं, दिल्ली में फेमस हमदर्द, पांच सीटें नॉर्मल और दो सीटें एनआरआई की, मतलब टोटल सात सीटें अवेलेबल हैं। और हम मैंने कई बार समझाया है कि इसी राउंड में एनआरआई की सीट जनरल में एलोकेट हो जाएगी अगर एनआरआई ने अप्लाई नहीं करा। नॉर्थ का फेमस कॉलेज एमएमयू मुलाना, तेईस और बीस, फोर्टी थ्री सीट्स आपके लिए अवेलेबल हैं। जेएसएस बहुत फेमस कॉलेज जेएसएस मैसूर, बारह सीटें अवेलेबल हैं। राजराजेश्वरी इतना शानदार एसडीयू कोलार नौ सीटें अवेलेबल हैं। श्री सिद्धार्था टुमकुर वाला जो कि पुराना है, टे बिगुर नहीं टुमकुर, सात सीटें अवेलेबल हैं। उसके बाद देखिए डीवाई पाटिल, लेकिन बहुत महंगा पड़ता है, हम जानते हैं, डेढ़ करोड़ का पैकेज है और इसीलिए अट्ठारह सीटें अवेलेबल हैं। दत्ता मागे अच्छा कॉलेज है, सेठ छह सीटें अवेलेबल हैं। दत्ता मागे ये वाला बहुत अच्छा कॉलेज नहीं है, इसलिए चौदह सीटें अवेलेबल हैं। डीवाई पाटिल कोल्हापुर फीस भी कम है, इक्कीस सीटें अवेलेबल हैं, राइट। उसके बाद ये जो उड़ीसा के, कलिंगा के, हम जानते हैं तमिलनाडु में, पुडुचेरी में तो बहुत सीटें अवेलेबल हैं। इवन एमजीएम पुदुचेरी की भी एनआरआई की सारी सीटें अवेलेबल है, छत्तीस के छत्तीस। तो एडमिशन की कोई दिक्कत नहीं है, जो मैं बार बार आपको समझा रहा था। नॉर्थ इंडिया वालों के लिए एक और ऑप्शन है संतोष, बत्तीस सीटें अभी आ रही हैं। सो ओवरऑल बहुत सीटें अवेलेबल है और जो मेरी प्रेडिक्शन है इस बार जो भी नीट क्वालिफाई है उसको सीट मिल जाएगी। आप अगर स्ट्रेटेजी से चलेंगे तो आप ऑप्टिमल सीट मिल सकते हैं। मतलब हम जानते हैं कि deemed is very expensive. So खासकर मैं नॉर्थ इंडिया के बच्चों को हमेशा कहता हूँ कि तमिलनाडु और पुडुचेरी जाने से पहले आप देखिए, पेशेंस रखिए, आपको नॉर्थ इंडिया में ही हरियाणा मॉपअप राउंड थ्री में या यूपी में या हिमाचल में सीटें मिल जाएंगी और नहीं भी मिलेगा तो कोई बड़ी बात नहीं है। डीम्ड का तो बहुत ज़्यादा राउंड फोर मॉपअप में, स्ट्रे मॉपअप में जाने की उम्मीद है। बहुत सीटें अवेलेबल हैं। प्राइवेट में भी डीम्ड में टोटल बारह सौ सीटें अवेलेबल हैं। आप सिर्फ एनआरआई को, चलो मैं फिलहाल हटा दूं कि भाई एनआरआई की फीस ज़्यादा होती है, तो भी आप देखेंगे तो छह सौ सीटें अवेलेबल हैं। और जैसा कि मैंने कहा, सबसे बड़ी चीज़ क्या है, ऑफ कोर्स मीनाक्षी मेडिकल जितने भी तमिलनाडु के हैं, महंगे महंगे कोई नहीं जाना चाहता है, पर मुलाना की तेईस सीटें is very important to see, right. DY Patil Pune चूंकि बहुत महंगा है इसलिए अठारह मैंने जाम को डिसेंडिंग ऑर्डर में डाल दिया है। और श्योरली कस्तूरबा में शायद एक भी नहीं बची होगी, और कस्तूरबा की तो एनआरआई सीटें भी खत्म हो चुकी हैं। जी हाँ, अगर मैं एनआरआई खोल भी दूँ ना तो कस्तूरबा की तो एनआरआई की सीटें भी ऑलरेडी फुल हो गई हैं। हमें कस्तूरबा एक भी यहाँ पर नज़र नहीं आ रहा था, या शायद एक नज़र आया था कस्तूरबा में। देखिए एनआरआई की चार सीटें थी जो मणिपाल कैंपस है।
लेकिन कमिंग बैक टू वही जो मैं आपको समझा रहा हूँ, सरकारी इतनी अवेलेबल हैं और इस बार हम जानते हैं कि स्टेट टू में जो भी सीट ले चुका है वो काउंसलिंग के बाहर हो चुका है। लास्ट ईयर क्या प्रॉब्लम हो रही थी कि जो लोग स्टेट राउंड टू में अपने अपने स्टेट में, उड़ीसा में, झारखंड में, बिहार में, मध्य प्रदेश में, तमिलनाडु में, पंजाब में सीट ले चुके थे, वो ऑल इंडिया कोटा राउंड थ्री में आ गए थे और सीटें बहुत ख़राब कर रहे थे। बट अब ये मान के चलिए, अब ये सारे बच्चे वो सीटें वो हैं जो बच्चे अपने अपने स्टेट्स में एडमिशन ले चुके हैं, वो काउंसलिंग के बाहर हो चुके हैं, वो अब काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। तो ये सारी सीटें आपके लिए अवेलेबल है। और कमाल की बात वाकई ये है इस बार कि सिर्फ साउथ के नहीं, हमने अभी किसी के लिए राजस्थान देखा था, राजस्थान जैसा स्टेट, अगर मैं लोकल राजस्थान की बात करूं, सौ के ऊपर सीटें अवेलेबल हैं जनरल कैटेगरी के लिए। और सारी कैटेगरी को अगर देख लें तो राजस्थान राजस्थान में 240 सीटें अवेलेबल हैं, जो अपना नॉर्थ हो गया, राइट। सिमिलरली नॉर्थ का दूसरा स्टेट लेट्स से हरियाणा, हरियाणा में इकसठ सीटें अवेलेबल हैं, सरकारी सीटों की बात हो रही है, ध्यान कीजिए। दूसरा नॉर्थ का open state Madhya Pradesh, let's say Madhya Pradesh जैसे स्टेट में आपको अभी 140 सीटें अवेलेबल है सब कैटेगरी में, तो बहुत सीटें अवेलेबल हैं। और वही जो हम अपने क्लाइंट्स को, कस्टमर्स को बता रहे थे, खासकर अगर आप इस स्टेट के डोमिसाइल से बिलोंग करते हो तो पूरी उम्मीद है कि अब आपको सरकारी सीट मिल जाएगी, क्योंकि बाकी स्टेट्स के बच्चे अपनी अपनी सरकारी सीट ले चुके हैं। यूपी का, मध्य प्रदेश का, जिसका कट ऑफ ऑलरेडी नीचे आ चुका है, वो तो अपने स्टेट की राउंड टू ले लेगा ना, वो वेट क्यों करेगा। बट बिहार, राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली जो जनरली कॉम्पिटिटिव होते थे, बट जैसा कि हम जानते हैं हरियाणा में भी इस बार राउंड टू में जनरल 600 पे आ गया बॉन्ड की वजह से, राइट। और वो लोग, लोगों ने सबने बाहर जाके ऑल इंडिया कोटा राउंड टू ले लिया था, बट अब उन्होंने ज्वाइन नहीं करा, तभी तो सीटें इतनी खाली आ रही हैं। और जितनी खाली सीटें आ रही हैं ये आराम से 590 नंबर वाले बच्चे तक को, तो मतलब नॉर्थ इंडियन बच्चों को मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि आपको वो केरला, कर्नाटका के इंटीरियर कॉलेज में भी जान नहीं जाना पड़ेगा, आपको नॉर्थ में ही सीट मिलने की पूरी की पूरी संभावना है। तो किसी भी प्राइवेट सीट को लेने से पहले अपने सरकारी सीट को लीजिए। Best wishes, best of luck. अभी भी आप हमारी मदद चाहते हैं अपनी काउंसलिंग स्ट्रेटजी के लिए, काउंसलिंग प्रोसेस के लिए, सरकारी वाले भी, प्राइवेट वाले भी, ढाई सौ नंबर वाला भी, तीन सौ नंबर वाला भी, feel free to call us on nine six four three three six two three two zero and we shall be happy to help you, of course by charging our fees. आपका दिन शुभ हो, नमस्कार, बाय बाय।